Welcome friends पे आप सभी का बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम GTA 5 के कैरेक्टर FRANKLIN CLINTON के बारे में बात करेंगे और मैं आपको बताऊंगा GTA 5 की स्टोरी से पहले फ्रैंकलिन की पास्ट लाइफ के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को जरूर लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। और इसके बाद अगर आप GTA से किसी और कैरेक्टर की स्टोरी के बारे में जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। तो चलिए फ्रैंकलिन की वीडियो शुरू करते हैं। फ्रैंकलिन की हिस्ट्री जानने से पहले मैं आपको फ्रैंकलिन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता देता हूँ। फ्रैंकलिन GTA 5 के मेन तीन प्रोटैगनिस्ट में से एक है और तीनों में सबसे ज्यादा शांत नेचर का भी। फ्रैंकलिन एक अमेरिकन अफ्रीकन यंग बॉय है। फ्रैंकलिन के कैरेक्टर को एम्बिशियस दिखाया गया है और कोई भी इलीगल चैलेंज को एक्सेप्ट करने से नहीं डरता और साथ ही फ्रैंकलिन के कैरेक्टर को पॉजिटिव भी दिखाया गया। फ्रैंकलिन और GTA San Andreas के मेन प्रोटैगनिस्ट CJ की बहुत सी बातें सिमिलर हैं। दोनों ही एम्बिशियस हैं और दोनों ही लॉस सैंटोस में पले बड़े हैं और दोनों ही पैसा कमाने और क्रिमिनल अंडरवर्ल्ड के टॉप पे पहुंचना चाहते हैं। GTA गेम में हमें पता चलता है कि फ्रैंकलिन एक बहुत अच्छा ड्राइवर है, इसलिए गेम में फ्रैंकलिन के पास फुल स्पीड में भी टाइम को स्लो करने की स्पेशल एबिलिटी होती है। माइकल के साथ फ्रैंकलिन का गेम में फादर एंड सन जैसा रिलेशन बनता है और GTA 5 में एक मिशन के दौरान फ्रैंकलिन माइकल की जान बचा के इस बात को प्रूव भी करता है। फ्रैंकलिन का जन्म साउथ लॉस सैंटोस सैन एंड्रियास में हुआ। गेम में फ्रैंकलिन के डेट ऑफ बर्थ के बारे में कुछ नहीं बताया गया, पर फ्रैंकलिन की गाड़ी का नंबर एफ सी 1988 है, जिससे ये लगता है कि ये फ्रैंकलिन की डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। फ्रैंकलिन अपने पिता के बारे में कुछ भी नहीं जानता। जब फ्रैंकलिन बहुत छोटा था तो उसकी माँ ड्रग एडिक्टेड हो जाती है और साथ ही फ्रैंकलिन ने अपने बचपन में बहुत सी बातें भी सुनी कि किस तरह उसके पिता बहुत ही वायलेंट नेचर के थे और उसकी माँ के साथ हिंसक व्यवहार रखते थे और शायद फ्रैंकलिन के पिता के इस बिहेवियर की वजह से ही फ्रैंकलिन की माँ ड्रग एडिक्टेड बनी। फ्रैंकलिन के पिता ने उसकी माँ को छोड़ दिया जब वह प्रेग्नेंट थी। फ्रैंकलिन के बचपन में ही उसकी माँ की ड्रग्स ओवरडोज की वजह से मौत हो गई थी। अपने माता पिता को खोने के बाद फ्रैंकलिन अब अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास रहने लगा था, जहां बाद में फ्रैंकलिन तोनिया और ब्रैडशॉ से भी मिलता है। फ्रैंकलिन की ग्रैंडमदर के बहुत समझाने के बाद भी फ्रैंकलिन स्ट्रीट हसलर बनने का फैसला करता है, जिसके लिए फ्रैंकलिन अपना पहला काम ब्रैडशॉ के साथ मिलकर इलीगली सिगरेट बेच के करता है। सब कुछ एकदम सही चलता है, पर एक दिन फ्रैंकलिन के ग्रैंडफादर उसे रंगे हाथों पकड़ लेते हैं और GTA 5 में तोनिया से एक मिशन के दौरान पता चलता है कि इसी बात पे फ्रैंकलिन के ग्रैंडफादर ने फ्रैंकलिन और ब्रैडशॉ का पूरे लॉस सैंटोस में पीछा किया था। फ्रैंकलिन के ग्रैंड पेरेंट्स की डेथ होने के बाद अब फ्रैंकलिन अपनी आंट डेनिस के साथ साउथ फॉर्म वाले घर में शिफ्ट हो जाता है, जो उसकी ग्रैंड मदर ने अपनी विल में फ्रैंकलिन के नाम किया था। जिसके बाद फ्रैंकलिन टीनेज में लमार और तनीषा जैक्सन के साथ डेवी स्कूल ज्वाइन करता है और यहीं से तनिषा और फ्रैंकलिन का रिलेशन शुरू होता है और इन दोनों के बीच GTA 5 की कहानी में आगे जाके ब्रेकअप भी हो जाता है। पर फ्रैंकलिन अपनी क्लास में ज़्यादा ध्यान नहीं देता था और एक दिन उसके स्कूल में एक टीचर को बहुत बुरी तरह से मारने की वजह से फ्रैंकलिन को स्कूल से निकाल दिया जाता है। और इसी समय के दौरान फ्रैंकलिन लमार के साथ मिलकर स्ट्रीट क्राइम और डॉप डीलिंग में इन्वॉल्व होता है और दोनों मिलकर बहुत से छोटे मोटे क्राइम कमिट करते हैं, जैसे स्मॉल टाइम बैंक रॉबरी। अपनी पहली रॉबरी में फ्रैंकलिन लमार के साथ मिलकर 2000 डॉलर की चोरी करता है, पर रॉबरी के दौरान एक्सीडेंटली पैसों पे डाई इंक गिर जाने की वजह से फ्रैंकलिन और लमार पैसों को यूज़ नहीं कर पाते और सारा पैसा वेस्ट हो जाता है। फ्रैंकलिन ने बाद में एक लोकल ड्रग डीलर मार्कस के लिए भी काम किया, पर मार्कस को बाद में मार दिया जाता है। कुछ टाइम बाद फ्रैंकलिन पूरी तरह से क्राइम लाइफ से इंट्रोड्यूस हो जाता है और इसी वजह से फ्रैंकलिन को 2008 में जेल भी जाना पड़ता है। एंड जेल से बाहर आने के बाद फ्रैंकलिन अपनी क्राइम लाइफ और पुरानी गैंग छोड़ने और कोई काम करने का फैसला करता है। GTA 5 की स्टोरी से कुछ महीने पहले फ्रैंकलिन लमार के साथ एक अमेरिकन बिजनेसमैन सिमोन के साथ काम करना शुरू करता है। सिमोन का कार डीलरशिप के पीछे लोन शार्किंग और एक्सटॉर्शन जैसे बिज़नेस का काम होता है, जिसमें फ्रैंकलिन लमार के साथ सिमोन के लिए कार रिकवरी का काम करता है और जिसके बाद फ्रैंकलिन की स्टोरी GTA 5 की स्टोरी के साथ साथ आगे बढ़ती है। अगर इसके बाद आपको फ्रैंकलिन की कहानी देखनी है तो आप GTA 5 की मेरी स्टोरी वीडियो देख सकते हैं। आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके GTA 5 की स्टोरी देख सकते हैं, या मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दूँगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। एंड ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। एंड अगली कैरेक्टर वीडियो में आप कौन से कैरेक्टर के बारे में जानना चाहेंगे, आप मुझे वो भी कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको वीडियो को लेके कोई भी कंफ्यूजन हो या चैनल को लेके कोई भी सजेशन तो आप मुझे वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। और मैं मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में। Till then good bye.